साधन भट्टाशारी आये हैं बाबा, वो आपके अनुभाव ग्यान के बाबत कुछ बिंदूओं पे आपसे बादशीत करना चाहते हैं जी, आईए बाबा जी, मज्द्यस्दर्चन के मूल तत्व में तीसरा है अनुभाव ग्यान सत्ता में संप्रिक्त जड़ चैतन्य प्रकृती, सत्ता अर्थात व्यापक में संप्रिक्त जड़ चैतन्य इकाईयां अनन व्यापक, पारगामी व पारदर्शी, सत्ता में संप्रिक्त सभी इकाईयां, रूप गुण सभाव धर्म संपन, तुवसहित व्यवस्ता, समग्र व्यवस्ता में भागीदारी के रूप में है। इस बात को वहां सत्यापित किया है। अन्भव मैंने क्या किया, उसको एक सत्यापित किया, ये समजार के लिए सूचना है। अभी जो आप हम सत्संग कर रहे हैं, ये हृदियस परशी विधी से होने के लिए सत्संग कर रहे हैं। ठीक है। तो इसमें मून वस्तो है, सत्ता म बारे में मैने देखा है, सर्वत्र एक्सा विद्धिम्या सुखप्रत होना देखा गया, नित्य प्रतिष्था के रूप में देखा गया, ये इसमें रद्दो बदल कमी बेसी का काम नहीं है, यहाँ ज्यादा वहाँ कम ऐसा कुछ नहीं है, सभी पूरा जणचेतिन प्रकृति में पारगामी है, पारदर्शी है, पारगामी होने के फलस्वरूप भिगा हुआ होना समझ में आता आया है हमको, और घिरा हुआ डुबे रहने से घिरा हुआ भी समझ में आ गए, इस दंग से भिगा, डुबा, घिरा रूप में सारे प्र डुबा हुआ है घिरा हुआ का है क्या चीज? व्यापक वस्तो हर वस्तो के सभी ओर ठीक है और भिगा हुआ है हर एक वस्तो उसके सूक्षम सूक्ष्मतम और बड़े से बड़े चीजों को देखा है सभी भीगे हैं जैसा सुक्ष्म से सुक्ष्म वस्तों के और जाते हैं परमानों आउश नाम की चीज मिलती है यह आखों से देखने के लिए कितने लोगों को मिला हम नहीं जानते हैं कितों मैंने अन्भव किया है कि सूक्षम से सूक्षम वस्तों के रूप में पर्माणों आउंश होते हैं, उनका प्रवर्ति पर्माणों में काम करते हैं, व्यवस्था के रूप में काम करने की बना रहता है, यह भी मैंने देखा है, ऐसे पर्माणों आउंश भी भिगा रहत दुबह रहता है घिरा रहता है जो उसमें मैंद लिखा है जो व्यवस्था का प्रकाटन परमाणू के बाद ही है परमाणू से रचित रचनावं के साथ ही व्यवस्था का प्रकाटन है यह पता है इसके पहले की स्वरोप में परमाणू उसमें क्या प्रकाट हुआ इस प्रकार से पर्माण आंश में व्यवस्ता के रूप में होने का प्रवर्ति समाहित रहती है फलसरुब कम से कम दो परमानोंश एक दूसरे को पहिशानते हैं, एक बीच में रहते हैं, एक चारों तरफ चक्कर लगाते रहते हैं, अब तब वो अपने निश्चित आचरण को बता पाते हैं, अकेली परमानोंश अपने में एक निश्चित आचरण को बताने पाता हैं, त तो इससे क्या और नश्चित आचन को प्रमाःत करने में क्या आ गए, पूरक्ता उपयोगिता, उसका उपयोगिता भी हो गए, पूरक्ता मैंने, दूश्य परमाणों के लिए आ दे गा, ये भी पता लग गए, इस तंग से एक परमाणों की अवस्था यथास्थिति, दुश्रे परमाणों की अवस्था और यथास्थिति के लिए प्रेरक इस तंग से बन गए, इस तंग से बन करके अनेक प्रजाती की परमाणों हुए, अनेक प्रजाती की परमाणों जो बनी वो सब का सब डुबे हैं और बिगे होगे हैं इस तंग से मैंहीं डेखा अब उसके बाद आगया वो परमाणों के सरपूरे बात को देखा तो केवल अधरु भुवति क्रिया रासाइनी क्रिया जीवन क्रिया के रुप में कारी करते हुए देखा ठीक तीने प्रजाति की क्रिया इसमें, जीवन क्रिया का जाही काम है, जागर्ती करम जागर्ती, ठीक है, और यह जो बाकी रासायनिक भौतिक क्रिया हैं, विकास अक्रम विकास में कारी करता हूँ, हमिलता है, यह सब विकास अक्रम विकास ना हो, विकास अक्रम हो, ना हो, विका तू रह सकता है, विकास का प्रमान नहीं हो सकता, यह सब ना हो, जिशा जीवन हो गए, जीवन के रूप में कोई जीवन की वैभव, वो सहस्तित्व में ही प्रमानित होगा, उसके लिए आगे चल करके लिखा है हमने, कि सहस्तित्व नित्य प्रभावी, सदा प्रभावी, सदा सदा के लिए प्रभावी है सहस्तित्व, सहस्तित्व नित्य प्रभावी होने के आधार पर, जड़ चैतनी के योग में ही, चैतनी का वैभव, जड़ का सीमा है, स्पष्ट हो जाते हैं, यह बात को आगे चल करके स्पष्ट किया है, इस टंग से कामना के पूर्ति के लिए सब दिखा, समझ में आ गई, उसको हम प्रगट किया है, प्रगट करने पर इसमें हमको लगता है, व्यवस्ता में होने के लिए पूरा प्रजक्ट बनता है, पूरे के पूरा अभिवति, व्यवस्ता है, हम शुरू किया है, भहत इक वाद व्यव एक पष्ट में बीवस्ता है यह यह बो आउस्की पर्मान में project कि बीवस्था है वेवस्था होने के आधार पर निरंतर जुनसरे के लिए वेवस्था के प्रेरक है ज最 पहतर क्लिए इससे बात को स्पश्ट कियर बात कि सब्ह falou कि घठंपूर्णता के पर वो जड़ प्रकृति भी जड़ प्रकृति के साथ ही अपना वैभव को वेक्त करता है। कैसे शहास्तित्युनत्य प्रफावी। तो व्यापक वस्तु ये संपूर्ण जड़ चैत्युन प्रकृति के साथ ही अपने वैभव को प्रगट किया। यह ना हो वो प्रगठ हो जाए ऐसा होते ही नहीं वो ही हमारे बुज़रगों नहीं लिखा है व्यापक वस्तो ग्ञान रूप में वो अपने में अव्यक्त और अनिर्वच्नी है यह लिखते हैं उस समय में शयद है वत नहीं लिखने की जरूरत रहोगा वत नहीं लिखे हैं या उनको समझ में नहीं आता है नहीं आया होगा ऐसा भी है अपन सोच सकते हैं जैसा जो सोच हैं मेरे अनसार सम्मान जनक भाशा यह ही है उस समय में वत नहीं लिखना उचित समझा वत नहीं लि जी बावा चोथा बिंदु है सिध्धान श्रम गती परिणाम इसको वैख्या देखे उसमें यह लिखा है आगे जैसा ही उर्जा संपन होना के कारण भीगे रहना से उर्जा संपनता उर्जा संपनता का प्रकटन बल के रूप में बल गती के रूप में क्या बात हो गए उर्जा संपनता स्वयम कैसे एक बल के रूप में बल गती के रूप में गती परिणाम के रूप में परिणाम श्रम के रूप में क्या बात हो गए और परिणाम और श्रम गती के रूप में प्रकट होता गया अपने आप में, इसमें किसी एंजनी रिका काम नहीं है, ये कोई बुधी जीवी का काम नहीं है, कोई नेता का काम नहीं है बबा तो इस सिद्धान से सारी इकाईयां काम करती हैं हारे इकाईयां स्वयम स्पूर्थ काम कर रहे हैं कि साधर पर हर वस्तु सत्ता में भिगा, डुबा, घिरा रहने से, भिगा रहने से उर्जा संपनता, घिरा रहने से क्रियाशिलता, क्या बाद? डुबे रहने से क्रियाशिलता, घिरे रहने से नियंतर रहने, तीन चीज आपको अध्येन बोध होता है, हर वस्तु, हर परमान अपने में नियंत्रीत है क्या बाद हे न पर्मानू अपने में नियंत्रीत है ख्रियाशी Beauty ने सरक सपनेता ये डुबे रहने से भिगे रहने से बल संपन गता है ये तीन बात आपने आप में सब्वना रूप में दिखाई पड ती ये बोधोने से ये संपुर्ण क्रिया स्वयंवश्पूर्थ है कोई आदमी क्रिया जैसे हम पतंग को उड़ाते हैं वैसा सबको उड़ा नहीं रहे हैं ठीक है ना यह अपने अपने स्वयम्सपूर्त विधी से सभी काम कर रहे हैं इस पर हम विश्वास रख सकते हैं इससे क्या फाइदा पुछा मनुश्य भी अपने स्वयम्सपूर्त विधी से विवस्था में जी जाए क्या बात हो गए? मनुश्य भी अपने स्वयम्सपूर्त विधी से विवस्था में जीवे यही मंगल कामना पहले ही रखा है कब होगा शुब? मानाओ जब विवस्था में जीएगा उसके पहले शुब होने घटित होने वाला नहीं है और सर्वशुब के जगे में सर्वारिष्टकारी मनें सर्व के लिए अनिष्टकारी कारी में आदमी जात लग गया इसलिए क्या हुआ प्रकारांतर से हम सभी अपराध के कठगरे में आ गये हैं प्रकारांतर से इसको अच्छी ढंग से परिक्षन किया जाए कोई आदमी धर्ति में बचेगा नहीं सभी फसेगा फसाई है अब उसको छुटने के लिए एक प्रस्ताव रूप में एक छोटा सा काम शुरू की है ठीक है इसमें आप सब जो है ना स्वतंतर हैं और बहुत अच्छे ढंक से समझने योगी हैं सचाई को समझने की तीव रिच्छा आप लोगों में बनी हुई है जिसको मैं देखता हूँ तो वो सफल हो ऐसा मैं कामना कामना रख करते हुए इस पूरे बात को आपको समझाते तक ये ये निश्चित तरीका अपनाया हो उस तरीके से हम समझा लेता हूँ ठीक है बाबा पांचवा बिंदु है उपदेश जाने हुए को मान लो माने हुए को जान लो अब देखिए अब अन्भव के बाद ये पता चला कि भी हम अभी तक क्या सोचते आये हैं हम करके सीखो परंपरा में क्या करते आये करके सीखो और इश्वरवाद भी वही बोला और ये भी बोला ठीक है ना दोनों यही बोले पहले इश्वरवाद भी आचारम प्रतमों धर्माहा विचारम तदनन तरम आचरन के बाद विचार करना अभी पहले नहीं करना कहा उसमें बिल्कुल सरसब बात वितरे के दिखा विचार के बिना कोई आचरन करी नहीं सकता यहां निकल गए यहां निकल गए तो हमको बता गया तुम आतिवादी हो छोटे मुँमें बड़े बात करते हो यह सब हमारे परमपरा ने हमको तफ़ा दिया उसके बाद हम यह किया है जो भाई अब समझ के करो अब जो कुछ भी शेश ताकत धर्ती में है उसको बचाने के अर्थ में हमें कर सकते हैं समझ के यह काम करना शुरू करते हैं सोचना शुरू करते हैं और प्रमानित करना शुरू करते हैं फल परिन्याम को पाना शुरू करते हैं धर्ती में ताकत बचा होगा, अपने में इस उधार लेगा, ऐसा शुभे इच्छा से इस प्रस्ताव को रखा, इसमें क्या होगा, जाने हुए को मान लेओ, माने हुए को जान लेओ, दोनों स्थिति में क्या होगा, समझ के ही करने की स्थिति बनती है, ठीक है ना, ठीक है ना, ऐसा बन माना हुआ में क्या आता है माना हुआ जाना हुआ का मातलब है अभी जैसा हम ये भ्रमित समसार में इसमें वित्रेक है जागर्थ समसार में कोई वित्रेक नहीं है ठीक है ना अभी जागर्थ समसार में वित्रेक ये है कि हम मा कहते है पिता कहते हैं मित्र कहते हैं बंधू कहत और समंदों का उचारण करते हैं, क्या आजीवन निर्वा हो पाता है क्या? पुछा जाए कितने लोगों में यह निर्वा हो पाता है, उसको सोच लो ये जीव समसार की काम, जीव समसार में हम लोगों ने देखा है, गाए, बच्चे डालते हैं उसको यदि कोई आदमी छूदी है उसको मारे बिना वो छोड़ेगा नए ठीक है दो दिन के बाद वो मार करने वाला बात कम हो जाता है चार दिन के बाद मारना भूल जाता है ठीक है अपने बच्चे की समरक्षन में सब कुछ करने के लिएänder तैयार रहता है जब वो बच्चे को दिया रहता है थीक है तो इस प्रकार से पोशो समसार में भी मामता का कहीना कहीं लगाओ एक थोड़ा दिन से देर के लिए दिखता है वो मामता मानव में छरीर यात्रा परियंत रहना है परियंत रहने के लिए क्या हुआ जाना हुआ को मान भी लिया माना हुआ को जान भी लिया इसको माना हुआ को जैसा पुत्र को कौन नहीं जानता पुत्र की प्रयोजन के लिए है उसको हम पहिछाना नहीं है मानो परंपरा अभी तक क्या परंपरा सोचा इश्वरवादी परंपरा ये सोचा हमारा संतान ख्याती प्राप्त करेगा क्या ख्याती वेदमूर्ती बनेगा विद्वान बनेगा और शास्तारत में लोगों को परास्त करेगा अपना खड़ाव को दूश्रों के पूजा घर में रखाएगा यहाँ तक नमूने प्रस्तुत किये हैं इस बात को सप्ष्ट करता रहा कि जाने हुए को मान लेव माने हुए को जान लेव यह लिखा है इस मुद्दे को अच्छे तरसे लोग गम्मे होने के लिए सप्ष्ट करता रहा मूल मुद्दा अभी तक कि हमारा यात्रा रहे और इश्वरवादी विधी से भोतिकवादी विधी से करके समशू हम अभी शुरू किये हैं समझ के करो इस बात में जो ये तो बात कुछ तो आपको समझ में आ गया है इसके पहले कहा इसके साथ इसको जोड सकते हैं कि जितने भी हम प्रयोगों में वेर्थता को प्रयोण करते हैं प्रयोजन के अर्थ में प्रयोग करना बन जाता इस कैसे तो हम पहले जान लेते हैं भोतिक वस्तु का क्या प्रयोजन है भोतिक कारिक अलाप का क्या प्रयोजन है भावतिक परिणाम का क्या प्रियोजन है उसके बाद रासायनिक वस्तों का क्या प्रियोजन रासायनिक परिणामों का क्या प्रियोजन रासायनिक स्थिती गती का क्या प्रियोजन इन तीनों चीज़ को हम अध्यन कर लेते हैं उसके बाद जीवों का क्या प्रियोजन, भुनगी का क्या प्रियोजन, सभी का प्रियोजनों को हम पता लगा लेते हैं, इसका नाम है जानना, उसी प्रकार मानव का प्रियोजन को पहचानते हैं, उसके बाद इन सब का प्रियोजनों को हम जानकर मानकर प्रियोग करना बनता इसके पहले बनने वाला नहीं है, मानव अपने प्रिवजणों को पहचानना होगा, जीव समसार का प्रिवजणों को पहचानना होगा, वनस्पति समसार का प्रिवजणों को पहचानना होगा, और खनिच समसार का प्रिवजणों को पहचानना होगा, जानना होगा, अच्छी करने की बाद ही पैचानने निर्वाह करने की बात आती है ठीक है यह इसके साथ जुड़ती है अभी इसको स्पष्ट करेंगे और थोड़ा से भई पदार्थ समसार का क्या प्रयोज पूछा एक अभी इसके पहले एक सूत्र आपको सुनाये थे भई हर आगे प्रगटन के लि परमानों बनने का बीज बना है परमानों में अनु बनने की बीज बना हुआ है अनु में रचना की बीज बनी हुई है रचना बड़े से बड़े रचना धर्ती है धर्ती में रासाइन समसार का भीज बनी हुई है और धर्ती में रासाइन समसार में जो जीव समसार का भीज बनी हुई है और जीव समसार में मानम समसार उदै होने का भीज बना रहा है ये बात को अपने को अच्छी तर्व से एक प्रकार से सोचना पड़ेगा क्यों इसको ये प्राकरतिक लगवाई क्योंकि भोतिक समसार समर्द होने की बाद ही रासाइन समसार प्रगट हुई रासाइन समसार प्रगट होने की बाद ही जीव समसार प्रगट हुई जीव समसार प्रगट होने की बाद ही मानव समसार प्रगट हुआ है यह गवाई यह रखा हुआ उसके बारे में और कोई बहुत बड़ी लाबरेटरी बनाने की जरुवत नहीं है प्रकृती में जो गवाईया रहता है वो जादा से जादा उपयोगी सब को समझ में आने वाला होगा ऐसा मेरा स्विक्रती हम एक घर में बना लेते हैं एक छोटे से कामरे में बना लेते हैं वो जो है ना सब के पहुँचने वाला नहीं होगा ये प्रकृती में जो विवस्ता है यह सब को पहुंचने वाला है, सभी वेक्ति प्रकृति से जुडाई, मानव हैं बाकी तीनों प्रकृति से जुडाई, ठीक है, और पदार्थ है बाकी तीनों प्रकृति से जुडाई, रसाइन समसार है बाकी तीनों प्रकृति से जुडाई, जीव समसार बाकी तीन प्रकृ इसे जुड़ाइए यह जुड़े बिना ये कोई चीज अकेले में कोई चीज नहीं हैं ये बात समझ में आता है इसका कारण बताया था कि सहस्तित्व नित्य प्रभावी है तो व्यापक वस्तो जैसा वस्तो निर्मल वस्तो कोई भी उसकी जरुरत ने जरुरत का खाका उसमें नहीं है ज्यादा कम का खातका उसमें नहीं है परिणाम का खाका उसमें नहीं है परिवर्तन का खाका उसमें नहीं है और ऐसे पावन वस्तु सहस्तित्व के बिना परमानित नहीं हो पाया है। इससे बड़ी चीज क्या बताएं? इससे बड़ी चीज बताएं नहीं जा सकता। और अभी वोही चीज, मनश, जो है ना ज्यान, ज्यान समपन होने के पश्चाथ, के चारो अवस्ता के साते हैं परमानित होगा। चारो वस्ता में किसी को हम नात मार देंगे, किसी को लूट मार देंगे, किसी को सेंध मार देंगे, हम अपने में प्रमाणित होंगे, ऐसा सोचे, वो क्या होगा सोच लेओ, ठीक है, ये अभी तक हम चले हैं, इसी परकार की निश्ठुरता, ध्रिश्टता, मने कुरूरता को पूले के चले, फलस्वरों कष्ट में घर गए, घरना ही था, घर चुके, तो अभी यदि सदबुद्धी का प्रयोग करेंगे, संभव है, बचाकुचा जो शक्ति अहां है, धर्ती की, वो अपने में समालने में योगी हो जाए, इस आधर पर ये हम प्रस्तावे रखें, ठी अजय को अवागे में, ये वोगी हो जाई पर लगए, एया है उए एष्टफा महें हो पर गारगाओाज़का झालने पर दिएक हैंगे, अालने कैंगे obHomeका प्रवकाथ आखेंधी, मैं विचका पर गवरका के बारता है, करे अष्टार नहächst हैं।